नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो मैं लेकर आया हूं आपके लिए, जिस वीडियो पर मैं रिएक्शन करने जा रहा हूं, वो वीडियो इसलिए भी बहुत ज़्यादा अच्छी है क्योंकि बात कश्मीर की हो रही है। वैसे तो बहुत ज़्यादा बात होती है कश्मीर में, लेकिन इस बार थोड़ा गजब का मामला हो गया है। इसका टाइटल है this is India this is Kashmir, Arab influencer lauds Modi government for G twenty meeting. तो आप सबको पता ही है जी ट्वेंटी मीटिंग पर पाकिस्तान बड़ा परेशान है, पता नहीं क्या क्या कर रहा है। अब अरब के का एक इन्फ्लुएंसर आ गया है और उसने कहा, उसने पूरा कश्मीर दिखाया है, तो थोड़ी सी उसकी झलक मैं दिखा देता हूँ पहले आपको।
هني مو بالنمسا ولا سويسرا، هني الهند وهذا كشمير.
نحن هنا في كشمير في الهند، بلد التسامح، بلد التعايش، بلد تريد التطور، تريد التقدم، بلد الجمال.
अब इस वीडियो ने पाकिस्तान में कमाल कर दिया है, पाकिस्तान में वायरल हो गया ये वीडियो। तो जाहिर सी बात है कि पाकिस्तानियों के दिल को ठेस पहुंची है। कहाँ अरब, कहाँ कश्मीर। अरब जाके वहाँ पे शेख जो है वो कश्मीर के गुण गा रहा है, कह रहा है कि ये इंडिया है, गजब कर दिया इंडिया ने। तो जाहिर सी बात है कि मिर्ची तो लगेगी। तो चलिए इस पर पाकिस्तान के लोग क्या कहते हैं, आइए देखते हैं।
अरबी इन्फ्लुएंसर हैं अमजद ताहा, उन्होंने रिसेंटली जम्मू कश्मीर का दौरा किया है और उन्होंने जम्मू कश्मीर की बड़ी तारीफ़ें की। उन्होंने कहा ये स्विट्ज़रलैंड नहीं है, ये ऑस्ट्रेलिया नहीं है, ये कश्मीर है, ये इंडिया है। और उन्होंने इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को बहुत सराहा है कि वो जी ट्वेंटी की मीटिंग जो है श्रीनगर जम्मू कश्मीर में हेल्ड कर रहे हैं। क्या कहेंगे आप अमजद ताहा की स्टेटमेंट पर और जिस तरह उन्होंने जम्मू कश्मीर की तारीफ़ें की, उनकी खूबसूरती की तारीफ़ें की और जी ट्वेंटी के हवाले से नरेंद्र मोदी को सराहा?
देखिए, बात ये है, अ, अगर वो जो इन्फ्लुएंसर हैं जिनकी आप रेफ़र कर रही हैं स्टेटमेंट, उन्होंने सोचने की बात है कि ये स्टेटमेंट दी क्यों उन्होंने, इसलिए दी। देखें, इंडिया जो है वो एक अरब की आबादी है, बहुत बड़ी मंडी है यूरोप के लिए, अमेरिका के लिए। जो अपनी आजकल लोग लोगों के मफादात जो है वो इकॉनमी से जुड़े हैं।
तो आप भी तो भाई 25 करोड़ की आबादी हैं, आप भी दुनिया की छठी सबसे बड़ी आबादी हैं, फिर आपके यहां लोग क्यों नहीं आ रहे? आपके यहां लोग इन्वेस्ट क्यों नहीं कर रहे हैं? लोग आपकी तारीफें क्यों नहीं कर रहे हैं? ये सवाल मत पूछिएगा कभी अपने आप से। आप बता दीजिएगा कि जी मंडी है, यहां पर वो अपना पैसा करना है, उनको कमाना है, ये करना है, वो करना है, तो आप अपने यहां करा लो भाई। 200 देशों में से छठे नंबर पर हो आप आबादी के मामले में, तो आप क्यों नहीं करते फिर?
आपके मुल्क में जो है, आप जितना सऊदीया की तरफ आपका झुकाव है, जितना आपका अमारात की तरफ झुकाव है, तो पहले तो आपको जो बड़ी ताकतें थी वो आपको ग़ुलाम समझती थी, अब जो है वो अमारात और सऊदी अरबिया जो है ये भी आपको अपना ग़ुलाम समझता है। तो बेसिकली आपकी अंदरूनी लड़ाइयाँ इतनी हैं कि अब आप कश्मीर का मुकदमा आलमोस्ट हार चुके हैं। आप जितना मर्ज़ी रोला डालते रहें कि हम अखलाकी हमायत जारी रखेंगे और हम ये कर देंगे वो कर देंगे, हम हमारा असूली मौक़िफ़ है, असूली मौक़िफ़ गया तेल लेने।
हम्म।
आपकी इकॉनमी इस काबिल नहीं है। अब आज ही हमने आपने देखा कि आज ही जो वज़ारत ख़जाना है उनकी ये स्टेटमेंट आई कि जो सरकारी मुलाजमीन हैं हमारे, उनके जो इंक्रीमेंट्स हैं वो भी आईएमएफ का बजट हम देंगे और वो अप्रूव करेंगे तो फिर हम आगे बढ़ेंगे।
हम्म।
तो फिर आपको जो Arab ममालिक हैं और जो आप जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं वो क्यों आपकी हमायत करेंगे? मतलब आपकी तो अपनी लड़ाइयाँ नहीं ख़त्म हो रही। मतलब इंडिया जो है वो टेक्नोलॉजी में बहुत आगे हमसे निकल गया। इंडिया जो है उसने मतलब अब हाइब्रिड गाड़ियाँ अपनी उसकी जो है मोटर व्हीकल इंडस्ट्री जो है वो इतनी स्ट्रॉन्ग हो गई है। गूगल ने अपना जो है ऑफिस वहाँ पे खोल लिए हैं, हर चीज़, तो वो मंडी है एक। देखें ये दुनिया मफादात की है, इंडिया के मफादात हैं।
अब आप देखें जी ट्वेंटी की अगर हम बात करें तो जी ट्वेंटी मीटिंग को लेकर जितनी ज़ोरों शोर से तैयारियां इंडिया में हो रही हैं, इंडिया ने वहाँ पे सिक्योरिटी भी बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है, क्योंकि आपको पता है कि जी ट्वेंटी मीटिंग को लेकर इंडिया को बहुत ज़्यादा थ्रेट्स मिल रहे हैं, बहुत ज़्यादा धमकियाँ दी जा रही हैं।
जी जी देखें सिक्योरिटी तो उन्होंने बढ़ा दी है, लेकिन अमलन जो है अब जम्मू कश्मीर जो है चूँकि इंडिया के पास है तो वो जितनी मर्ज़ी सिक्योरिटी बढ़ा बढ़ा, बढ़ा लें। नंबर टू ये कि जितनी भी हमारी वहाँ पे जहादी तंजीमें थी जो कश्मीर की अपनी थी, ठीक है, उनको अखलाकी सपोर्ट जो है वो पाकिस्तान से हासिल थी, वो ख़त्म हो गई मुशर्रफ के ज़माने में। तो इंडिया ने इंडिया जो अब जम्मू कश्मीर जो है वो अमलन जो है वो हिस्सा है। अब जितनी भी अंदर जम्मू कश्मीर के अंदर जो जितनी आ, कह लें कि उनको अपोजिशन मिल रही है या रेजिस्टेंस हो रही है, वो लोकल लोग कर रहे हैं, तो उनके बेचारों के पास तो कुछ है नहीं कहने को। बहरहाल इंडिया तो इसको ऐसे ही शो करेगा कि हमें वहाँ पे बहुत ज़्यादा थ्रेट है, और कोई बाईद नहीं है कि वो छोटा मोटा एक हमला करवा के कहे कि जी देखें जी, चूँकि डी ट्वेंटी के ममालिक वहाँ पे होंगे, चाइना ने तो खैर जाने से इनकार कर दिया है, लेकिन बाकी तो जो भी ममालिक आएंगे अगर वहाँ पे कोई मसला होता है तो उन सब की हमदर्दियाँ डेफिनेटली इंडिया के साथ होंगी।
तो सर पाकिस्तान ने भी तो वहाँ जाकर इंडिया को धमकी दे दी है ना। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि अगर इंडिया ने जी ट्वेंटी मीटिंग जो है वो जम्मू कश्मीर श्रीनगर में करवाई तो वक्त आने पर हम इंडिया को ऐसा करारा जवाब देंगे कि इंडिया याद रखेगा।
ये तो हम सैंतालीस से सुन रहे हैं, जब हमने आधा कश्मीर लिया था तब से हम सुन रहे हैं कि हम इंडिया की, हम कश्मीर की तरफ देखने, कश्मीर पाकिस्तान की शाहरग है और पाकिस्तान।
अच्छा, मुझे समझ में आता है कि हर पाकिस्तानी ये कैसे कहता है कि आधा कश्मीर उन्होंने ले लिया।
आप लोग क्यों जाकर सही हिस्ट्री नहीं पढ़ते हो? आप लोग सही चीज क्यों नहीं पढ़ते हो? चूरन क्यों खा के बैठ गए हो? मैंने एक वीडियो बनाया है इस पर, Defence Detective पर जाकर आप देखिएगा, thank you Pakistan for the Kashmir. आधा कश्मीर लेना उसको कहते हैं कि कश्मीर पर पहले हमारा हक होता और आपकी फौज आती और आप हमसे आधा कश्मीर छीन लेते। तो ये हुआ जी कि हमने आधा कश्मीर ले लिया। आप जरा न्यूट्रल हिस्ट्री जाके पढ़िए, आपकी सेना ने कबायलियों के साथ मिलकर अटैक किया जम्मू कश्मीर पर, तब जम्मू कश्मीर इंडिया का हिस्सा नहीं था, यह ऑन रिकॉर्ड है। आप जाकर स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट पढ़िए जो वहां के महाराजा हरि सिंह ने इंडिया और पाकिस्तान दोनों के साथ करने की कोशिश की थी। उसमें साफ था कि वो दोनों में से किसी के साथ नहीं जा रहे हैं। तो आपके यहां से हमला हुआ, हमला हुआ तब महाराजा हरि सिंह ने कहा आपकी सेनाएं और कबायली श्रीनगर तक पहुंच गए थे, श्रीनगर से 11 किलोमीटर दूर थे। तब महाराजा ने इंडिया से हेल्प मांगी। इंडिया ने कहा कि बॉस आप तो हमारे में शामिल ही नहीं हो, हम किस अधिकार से जाएंगे कहने। अगर कल को कोई तीसरा देश पूछेगा कि आप किस अधिकार से गए वहां पर अम, आ, मदद करने, तो उसके लिए कोई हमारे पास ठोस वजह होनी चाहिए। तो फिर उन्होंने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पर साइन किया, वो इंडिया में शामिल हुए, जम्मू कश्मीर इंडिया का हिस्सा बना। तब हमने अपनी जमीन डिफेंड की और तब हमने वहां से मार मार कर भगाना शुरू किया। तब आप मुजफ्फराबाद तक पहुंचे, उसके बाद मामला यूएन में चला गया, सीज फायर हो गया, वो सीज फायर लाइन बन गई आज जिसे हम एलओसी कहते हैं। तो आप तो गंवा बैठे, आप तो श्रीनगर तक आ गए थे भाई, तो आप तो कश्मीर गंवा बैठे और टू थर्ड हमारे पास है, आधा हिस्सा नहीं है आपके पास। तो ये जो आप लोग कहते हो ना कि हमने आप लोगों को चूरन दिया आपके आर्मी वालों ने, अरे जब श्रीनगर के 11 किलोमीटर तक पहुंच गए थे तो वहां तक का हिस्सा होना चाहिए था ना आपके पास, नहीं हुआ ना, तो आधा कैसे मिला आपको? <laughs>
की तरफ से देखा उसकी आंखें निकाल देंगे और वक्त आने पे हम ये कर देंगे, वक्त आने पे हम वो कर देंगे, वक्त आने पे ये पाँव पकड़ लेते हैं। आप देखें ये वही बिलावल भुट्टो ज़रदारी हैं, वो हमारे जो है वज़ीर ख़ारजा हैं। मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि आज से एक साल पहले वो कहते थे कि इंडिया ने मेरी हेड मनी रखी हुई है, मुझे कत्ल करने के लिए उन्होंने इनाम रखा हुआ है, और अभी वो इंडिया गए हैं।
अच्छा। जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
जबकि इमरान खान का मौक़िफ़ ये था कि जब तक पुराना स्टेटस जो है जम्मू कश्मीर का बहाल नहीं किया जाता, हम किसी तरह की कोई ताल्लुकात या ट्रेड इंडिया से नहीं करेंगे। तो वक्त आने की कोई बात नहीं। जो कहते हैं लड़ाई के बाद जो मुक्का या जो चपेट याद आए ना, वो अपने मुंह पे मारनी चाहिए। तो आपको वहाँ पे खड़े होकर जो बात करनी थी वो आपने अभी करनी थी। वक्त आने पे, वक्त कब आएगा आप बताएं मुझे, वक्त कब आएगा?
सर पचहत्तर सालों से मुझे तो वक्त आता दिखाई नहीं दे रहा और पचहत्तर सालों में इंडिया ने जो जम्मू कश्मीर को एक नई डेवलपमेंट, एक नया चेहरा दिया है, यकीन करें वीडियो देखकर हम भी हैरान रह जाते हैं। आर्टिकल 370 की बात हुई, बिलावल साहब ने और इमरान खान साहब ने यही बात की कि आर्टिकल 370 जो है दोबारा से बहाल किया जाए, लेकिन वहाँ के जो लोग हैं उनका कहना है कि आर्टिकल 370 रिमूव होने के बाद जम्मू कश्मीर में जो डेवलपमेंट हुई है हम उससे बड़े खुशहाल हैं, हम बड़े खुश हैं, हमें दोबारा से वो आर्टिकल नहीं चाहिए।
तो देखें जब आपके घर में भूख होगी आप किसी को क्या तसल्ली देंगे? देखें अगर मोदी जो है उन्होंने अपना जो है वहाँ पे इन्वेस्टमेंट की है, वहाँ पे लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड बेहतर किया, तो डेफिनेटली कश्मीरी सोचने पे मजबूर होंगे। और जब आपके, अब तो मेरा ख्याल है कोई नारा भी नहीं लगाता होगा, मैं माजरत चाहूँगा पाकिस्तानियों से, लेकिन अब मेरा नहीं ख्याल कि कश्मीरी नारा लगाएगा कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। उन्होंने मरना है, हम खुद मर रहे हैं यहाँ पे कि वो कश्मीरी क्यों कहेंगे कि हम पाकिस्तान के साथ जाना है? कोई कोई भूखे मुल्क के साथ जाना चाहेगा? हाँ, आई आप पाकिस्तानी, आपको पता है कि सात लाख लोग पिछले एक साल में नौजवान जो स्किल्ड लेबर हम जिसे कह लें या डॉक्टर इंजीनियर्स पढ़े लिखे नौजवान सात लाख के करीब मुल्क के छोड़ गए। तो आपको क्या लगता है अब भी कश्मीरी कहेंगे कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान?
भाई यहाँ के आज़ाद कश्मीर के जो लोग हैं वो इंडिया के साथ इल्हाक करने को तैयार हैं, जितनी डेवलपमेंट उन्होंने जम्मू कश्मीर में देख ली है। वो कहते हैं कि हमें वहाँ की कैद मंजूर है यहाँ की भूख से।
जी बिल्कुल ऐसा ही है। अब देखें, बात यह है कि जब वो ख़ुद को सरेंडर कर देंगे और ज़हनी तौर पे कश्मीरी तैयार हो जाएंगे कि हम इंडिया के साथ जाएंगे, तो अगर जब जब इतनी डेवलपमेंट हो रही है तो फिर जब वो इल्हाक कर लेंगे तो फिर पाकिस्तान के हाथ से भी चीज़ें निकल जाएंगी। जब हाथ से चीज़ें निकल जाएंगी पाकिस्तान से तो फिर डेफिनेटली वहाँ पे डेवलपमेंट होगी और कश्मीरियों की ज़िंदगी आसान होगी। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के साथ जो है अब वैसे भी नहीं वो आएंगे, तो बेहतर है पाकिस्तान अब जो है वो बैकफुट पे आके जितना कश्मीर हमारे पास है उन्हीं के साथ चले। जो आज़ाद कश्मीर है उनको क्या दिया आज तक इन्होंने?
और यकीन मानिए पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर में तो आवाज़ें उठी रही हैं। आप लोगों ने शायद आपके यहाँ मेन स्ट्रीम मीडिया पर ये खबरें नहीं चलती, गिलगित बाल्टिस्तान में क्या हो रहा है आप लोगों को ज़रा भी आइडिया नहीं है गिलगित बाल्टिस्तान में क्या हो रहा है। मैं आपको वहां के कुछ लोगों की बातें सुनवा देता हूं, इससे आपको समझ में आ जाएगा कि गिलगित बाल्टिस्तान में हो क्या रहा है। सुनिए।
जब तुम हमें नौकरियों पर ये कहकर टाल देते हो कि तुम आईनी हुकूक के दायरे से बाहर हो, तो तुम हमारे तेल पर सब्सिडी क्यों नहीं देते? शर्म करो इंडिया से। वो अपने मकबूजा कश्मीर में बत्तीस आइटम्स पर अब कश्मीरियों को हुकूक पर सब्सिडी दे रहा है, उनको आइटम्स पर सब्सिडी दे रहा है। तुम आलमी दुनिया में जाकर बड़े फख्र से कहते हो हमने भारत का शलवार उतारा है। तुम शलवार अपना उतार रहे हो, तुम्हारी अपनी कोई शलवार नहीं है। तुमने अपने अवाम को नहीं कोई हक दिया। मैं हुकूमत पाकिस्तान से कहता हूँ, तुम्हें जो सब्सिडी की मद में आलमी इदारों से, अक़वाम आलम से जो पैसा मिलता है, बताओ खन्नासो चोरो, हमारा हक कहाँ दबा रहे हो?
तो अगर अब भी समझ में आ जाए तो समझिए कि गिलगित बाल्टिस्तान भी आपसे अलग होने वाला है। आज नहीं तो दस साल बाद सही, पंद्रह साल बाद सही, अलग वो हो जाएगा। और पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर तो खैर होगा ही होगा, वो तो घर वापसी होगी। लेकिन यकीन मानिए कि आवाज़ें उठनी शुरू हो गई हैं और आप लोगों को ज़रा भी एहसास नहीं है कि आप लोग कितनी बड़ी गलती, खैर गलती क्या कहें, आप तो संभाला ही नहीं जा रहा कुछ भी, तो कहाँ गलती की क्या बात कहें।
मतलब है उनको तो अपनी गवर्नमेंट सेलेक्ट करने का हक नहीं है। जो सिटिंग गवर्नमेंट होती है उसके साथ उन्होंने जाना होता है ताकि हमें कुछ बजट मिल जाए। कितनी डेवलपमेंट किया आपने आज़ाद कश्मीर में, लेकिन जम्मू कश्मीर में जो किया उसका कंपैरिजन कर लें। बीइंग अ पाकिस्तानी मैं ये तो कह सकता हूँ, कायदे आज़म ने कहा था, मेरे बानी पाकिस्तान ने कहा था कि कश्मीर जो है वो पाकिस्तान की शाहरग है, आ, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसके बाद जो लोग आए हैं उन्होंने कायदे आज़म की उस बात की ना लाज रखी है ना उसको सीरियसली लिया है। उन्होंने बस जो है ना दुनिया को दिखाने के लिए और दुनिया से फंडिंग बटोरने के लिए और लोगों से फंडिंग लेने के लिए, हमदर्दियों के लिए ये स्टांस रखा, लेकिन अमली तौर पे सैंतालीस से लेके आज 2023 तक किसी भी हुक्मरान ने कश्मीर की पॉलिसी को सीरियसली नहीं बनाया और कश्मीर के हवाले से सीरियस इकदाम नहीं करे, जिसकी वजह से आज जम्मू कश्मीर के लोग जो हैं वो ये सोचने पे मजबूर हैं कि हम जो है इंडिया के साथ चले जाएं, क्योंकि यहाँ डेवलपमेंट तभी होगी जब हम एक खुशहाल मुल्क के साथ जाएंगे। एक जो लुटा पुटा मुल्क है जिसमें आज तक यही डिसाइड नहीं हुआ कि इलेक्शन कब होने हैं, और आपकी सबसे बड़ी अदालत ये कह रही है कि इलेक्शन कराएं और मुंतखब लोग जो हैं, जो अवामी मैंडेट के हामिल लोग जो हैं वो पॉलिसीज़ बनाएं, लेकिन आप सुप्रीम कोर्ट का हुक्म नहीं मान रहे, तो वो ये लोग सोचने पर मजबूर हैं कि हम इस भूखे नंगे मुल्क के साथ जाके करेंगे भी क्या।
सही। अच्छा सर, एज अ पाकिस्तानी आप क्या कहते हैं कि जी ट्वेंटी मीटिंग जम्मू कश्मीर श्रीनगर में होनी चाहिए या नहीं?
देखिए, मैं अगर तो मैं पाकिस्तानी बन के सोचूं तो मैं कहूँगा नहीं होनी चाहिए, लेकिन पाकिस्तानी एक अलग चीज़ है। आप ग्राउंड रियलिटीज़ को समझें, ग्राउंड रियलिटीज़ को समझते हुए आप ये देखें कि इंडिया ने वहाँ पे काम किया है, इंडिया ने वहाँ पे डेवलपमेंट की है। तो इंडिया अगर जी देखें, इंडिया ने बगैर सोचे समझे जी ट्वेंटी की मीटिंग वहाँ पे नहीं रखी, उसने सबसे पहले सबसे पहले जो है ना सब ममालिक जो जी ट्वेंटी का हिस्सा हैं उनको एतमाद में लिया होगा। उनमें से चार पांच ने कहा होगा हम नहीं आएंगे, लेकिन बाकी मेजॉरिटी ने कहा होगा जी आप करें, हम आपके साथ हैं। और उसके पीछे वजह ये है कि इंडिया बहुत बड़ी मंडी है और उनका फोकस इकॉनमी पे है और वो सीरियस लोग हैं। एक चाय वाला उठ के अगर मुल्क को इतनी तरक्की दे सकता है तो हमारे पास जो आ, आ, पिछले सत्तर सालों से जो लोग कर रहे हैं उनके लिए सोचने का मुकाम है कि पचहत्तर सालों में आज भी हम ये सोच रहे हैं कि आटा जो है वो गरीब को किस तरह मिलेगा, और लाइनों में लग के हम आटा ले रहे हैं और लाइनों में ख्वार हो रहे हैं, लोगों की माओ बहनों जो हैं वो पैरों तले कुचली जा रही हैं। तो देखें, इंडिया ने बड़ा अच्छा फैसला, अगर ग्राउंड रियलिटीज़ को देखा जाए तो ये जी ट्वेंटी की मीटिंग उसका राइट है, होनी चाहिए, लेकिन एज अ पाकिस्तानी अगर मैं सोचूं तो नहीं होनी चाहिए।
आपका नाम?
एहसन।
एहसन, क्या करते हो?
आ, अभी करंटली मैं कॉरपोरेट में जॉब कर रहा हूँ।
अच्छा, एक अरबी इन्फ्लुएंसर हैं, उन्होंने जम्मू कश्मीर का दौरा किया है और वहाँ जाकर उन्होंने एक वीडियो बनाई, इसमें उन्होंने कहा कि ये ऑस्ट्रेलिया नहीं है, ये स्विट्ज़रलैंड नहीं है, ये कश्मीर है, ये इंडिया है। और उन्होंने इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को बहुत ज़्यादा सराहा है कि उन्होंने जम्मू कश्मीर श्रीनगर में जी ट्वेंटी की मीटिंग रखी और उनकी वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है। क्या कहेंगे आप उनकी स्टेटमेंट पर, उनकी इस वीडियो पर?
आ, देखें, ये बिल्कुल उनकी स्टेटमेंट को जो है वो तनकीद लोग कर रहे हैं और करना भी चाहिए, उसकी वजह यह है कि वो ऑलरेडी एक कंट्रोवर्शियल एरिया है और उस पर ये इन्होंने जी ट्वेंटी की मीटिंग रखी है। तो इस पर वहाँ सिक्योरिटी थ्रेट भी हैं और भी बाकी इश्यूज़ इसमें इन्वॉल्व होंगे क्योंकि वो ऑलरेडी एक कंट्रोवर्शियल एरिया है। तो इस पर उसे सराहना तो नहीं चाहिए, बल्कि इस पर यह चाहिए कि इंडिया को चाहिए कि वो किसी दूसरे अपने विद इन जो वो टेरिटरी है जो कंट्रोवर्शियल नहीं है वहाँ पे ये मीटिंग सेट करनी चाहिए, रादर देन वो आ, उस एरिए में कश्मीर में जो ऑलरेडी कंट्रोवर्शियल है वहाँ पे आ, ये जी ट्वेंटी की मीटिंग कर रहे हैं।
चाइना ने भी जो है वो बायकॉट कर दिया है कि जम्मू कश्मीर श्रीनगर में जी ट्वेंटी की मीटिंग नहीं होनी चाहिए।
आ, देखें, इसका ये ब्रॉडर कॉन्टेक्स्ट ये होता है कि चाइना के अपने बाकी भी आ, इंडिया के साथ जो रिलेशन है वो मे भी उसकी बेस पर उन्होंने बाइकआउट किया हो आ, या फिर जो है वो आ, वो मे भी ये चाह रहे हों कि ये मीटिंग जो है वो इस एरिए में ना हो जिसकी वजह से उनके बाकी कंट्रीज़ के साथ रिलेशनशिप ख़राब हो, जैसे पाकिस्तान हो गया या बाकी कंट्रीज़ हो गए जो नहीं चाहते कि ये मीटिंग यहाँ पे जम्मू कश्मीर में होनी चाहिए।
अच्छा, पिछले दिनों जो है एक यूएन के रिपोर्टर ने भी इस पर कहा कि यहाँ पर श्रीनगर में जम्मू कश्मीर में जो है वो जी ट्वेंटी की मीटिंग नहीं होनी चाहिए क्योंकि यहाँ पर माइनॉरिटीज़ की राइट की वायलेशन की जाती है, जिस पर इंडिया ने उन्हें हिट बैक करते हुए कहा कि आप कौन होते हैं हमें ये कहने वाले, कश्मीर हमारा है, हम जो सा मर्ज़ी इवेंट यहाँ पर करवाएं। तो इंडिया तो किसी की भी इस वक्त बात सुनने को तैयार नहीं है और इवन के कश्मीरी भी जो हैं वो खुश हैं जी ट्वेंटी की इस मीटिंग से। उन्होंने कहा है कि हमें कोई एतराज़ नहीं है, अगर हमारे ख़ित्ते में इस तरह के इवेंट होते हैं तो कश्मीरियों के लिए बेहतर है ये।
देखें, इस पर एक तो ये चीज़ है कि आ, इंडिया ने जिस तरह इसको आंसर किया है वो ये कर भी सकते हैं। उसका मेन रीज़न ये है कि वो ऐसी इकॉनमी है जो किसी पे डिपेंड नहीं करती, सेल्फ सफिशेंट है। So they have power to say this के और वो वहाँ पे कंडक्ट भी करा सकते हैं। और बहुत सारे कंट्रीज़ हैं जिनका इंडिया के साथ इंटरेस्ट है, इंक्लूडिंग ईरान हो गया, अफ़गानिस्तान हो गया, पूरा मिडिल ईस्ट हो गया, वेस्टर्न जितने कंट्रीज़ हैं उनका उनके साथ काफ़ी बड़ा ट्रेड है। तो डिस्पाइट ऑफ that वो आ, ये ना भी चाहते हों कि ये मीटिंग ना हो, बट स्टिल वो सपोर्ट इसलिए करेंगे क्योंकि उनके बाकी जो है वो उनके साथ जिस तरह लिंकेजेस हैं, उनके ट्रेड के रिलेशन हैं, तो वो उसकी बेस पे इंडिया को सपोर्ट करेंगे और यहाँ पे चाहेंगे ये सक्सेसफुली कंडक्ट हो ये मीटिंग।
आपको पता है कि जब से ये अनाउंस हुआ है कि जी ट्वेंटी की मीटिंग इंडिया जो है वो कुछ जम्मू कश्मीर श्रीनगर में करने जा रहा है, पाकिस्तान की तरफ से काफ़ी एतराज़ उठाए जा रहे हैं, काफ़ी स्टेटमेंट्स आ रही हैं, लेकिन इंडिया को थोड़ा भी फ़र्क नहीं पड़ता। इंडिया तैयारियों पर तैयारियां कर रहा है, इवन कि उन्होंने इतनी हाई सिक्योरिटी वहाँ पर कर दी है ताकि किसी की तरह के भी हादसे से जो है वो महफूज रखा जा सके उस मीटिंग को।
आ, देखें पाकिस्तान कुछ भी कहे उससे मेरा नहीं ख्याल इंडिया को कोई फ़र्क पड़ता है और ना बाकी कंट्रीज़ हैं उनको कोई फ़र्क पड़ता है। आ, उसका रीज़न ये है कि क्योंकि इंडिया तो ऑलरेडी एक्सेप्ट कर चुका है कि ये हमारा अपना रीजन है, हम यहाँ पे अपने लॉज के साथ चीज़ों को लेके चलेंगे, इररिस्पेक्टिव ऑफ जो भी पाकिस्तान का इस पर टेक हो। सो और दूसरा ये है कि चूँकि इंडिया जो है वो आ, इस तरह है कि वो पाकिस्तान पे पाकिस्तान जो है वो उस पर डिपेंड कर सकता है इन मैनी टर्म्स, ठीक है, बट इंडिया हम पे डिपेंड नहीं करता या बाकी जो रीजन में दूसरे कंट्रीज़ हैं, ईरान हो गया या मिडिल ईस्ट हो गया, वो बाकी सारे इंडिया पे डिपेंड कर रहे होते हैं। सो इंडिया यही चाहेगा कि जो भी हो, जिस तरह जिस तरीके का भी हो, तो वो अपनी सिक्योरिटी के अंदर ये कंडक्ट करवाएंगे। जी
आपको लगता है क्या पाकिस्तान जम्मू कश्मीर श्रीनगर में होने वाले जी ट्वेंटी की मीटिंग को रोक सकता है? क्योंकि पिछले दिनों जब हमारे बिलावल जरदारी साहब हमारे फॉरेन मिनिस्टर इंडिया गए तो उन्होंने कहा कि अगर ऐसा कुछ हुआ तो पाकिस्तान फिर इसका पूरा पूरा जवाब देगा वक्त आने पर।
नहीं, जवाब नहीं देगा और देना भी नहीं चाहिए, क्योंकि इसलिए नहीं देना चाहिए, अभी बाकी इंटरनल हमारे इतने इश्यूज़ हैं, अगर हम इंडिया से इस चीज़ पे भी कन्फ्रंट कर लेते हैं तो चीज़ें जो है वो काफ़ी इस पर ख़राब हो सकती हैं।
अभी इंडिया ने बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी वहाँ पर बढ़ा दी है, जितनी ज़ोरों शोर से जी ट्वेंटी को लेकर जम्मू कश्मीर में तैयारियाँ हो रही हैं, सिक्योरिटी भी उतनी ज़्यादा बढ़ चुकी हुई है। अल्लाह ना करे अगर जी ट्वेंटी के दरमियान कोई हादसा पेश आ जाता है तो आपको नहीं लगता कि उसका नाम पाकिस्तान पर लगाया जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान ऑलरेडी उन्हें थ्रेट कर चुका हुआ है?
आ, देखें ये तो आ, अब कह नहीं सकते क्योंकि जब तक वो मीटिंग आ, या जी ट्वेंटी कंडक्ट नहीं होता, आ, पहले तो इंडिया की पूरी कोशिश है और दिस इज़ क्वाइट पॉसिबल वो सक्सेसफुली इसको कर लें, आ, क्योंकि इंडिया कोई छोटा कंट्री नहीं है और जी ट्वेंटी कोई छोटी मीटिंग नहीं है, उसमें आ, दुनिया की बीस बड़ी इकॉनमीज़ जो हैं वो इन्वॉल्व हैं। सो ये मेरा नहीं ख्याल कि बीस इकॉनमीज़ जब इन्वॉल्व हों और वो सक्सेसफुल ना हो तो ऐसा पास्ट में नहीं हुआ और मेरा नहीं ख्याल कि कोई कोई भी कंट्री दुनिया में ऐसा हो आ, जो इसको चैलेंज करे या थ्रेट कर सके ओपनली या फिर जो है वो इसको रोक सके या ना होने दे।
ये था हमारा आज का प्रोग्राम। आपने जानी पाकिस्तानी अवाम की राय। उम्मीद है आपको आज का हमारा ये प्रोग्राम पसंद आया होगा। आप भी अपनी राय का इजहार कर सकते हैं नीचे दिए गए comment सेक्शन में। इसी के साथ हमें इजाज़त दें, पर जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।
तो दोस्तों वीडियो ख़त्म हो गया और वीडियो आपने देखी, कुछ लोगों ने अच्छी बातें की, प्रैक्टिकल बातें की। जाहिर सी बात है कि देखिए जो सच्चाई है उसको मान लेने में कोई बुराई नहीं है। आप हवाई किले बनाते रहेंगे, आप ज़बरदस्ती करते रहेंगे कि जी पाकिस्तान जो है वो कश्मीर आ, का मालिक है और कश्मीर जो है वो पाकिस्तान के पास ही आना चाहिए, तो ये तो अब इतिहास की बातें हो गई।
75 इयर्स से तो कुछ हो नहीं सका। तीन जंगें आपने लड़ी इसके लिए, कश्मीर के लिए अगर मैं कहूँ तो, लेकिन उसके बाद भी कुछ हो नहीं पाया। प्रॉक्सी वॉर आपने छेड़ रखी है, उससे भी कुछ नहीं हो पाया। तो अब पाकिस्तान के पास इतनी ना ताकत है, ना पैसे हैं, ना जज्बा भी खत्म हो चुका है। मैं तो बिल्कुल साफ बात कहता हूँ जी, आप लोगों को बुरा लगे अच्छा लगे मुझे कोई मतलब नहीं, जो बात हकीकत है वो मैं आपसे बयां कर रहा हूँ। कश्मीर इंडिया का बना, उसके बाद से है और आगे भी रहेगा। आपने सारा जोर लगा लिया लेकिन कश्मीर आपका हुआ नहीं। और अब जो है 370 के एब्रोगेशन के बाद वहां पर चीजें बदलनी शुरू हुई हैं। पहले जो वहां पर कुछ फैमिलीज थी जिन्होंने बैरियर बना रखा था, उसके पीछे कश्मीर की जनता होती थी और उसके आगे वो खड़े होते थे, इधर से जो कुछ भी जाता था वो सब हड़प कर जाते थे अपने लिए, वहां तक पहुंचती ही नहीं थी। तो जब से एब्रोगेशन हुआ 35A और 370 का, उसके बाद से चीजें डायरेक्ट लोगों तक पहुंचने लगी। लोगों को दिख रहा है कि काम हो रहा है, लोगों को दिख रहा है कि उन्हें सुविधाएं मिल रही हैं, लोगों को दिख रहा है कि भाई उनके बारे में सोचा जा रहा है, लोगों को दिख रहा है कि उनकी परेशानियों के बारे में सरकार सुन रही है, सोच रही है। और इसी का नतीजा है कि आज कश्मीर बहुत जबरदस्त ग्रो कर रहा है। इन्वेस्टमेंट्स आ रही हैं, इनफैक्ट सऊदी अरब, यूएई से इन्वेस्टमेंट्स आ रही हैं, ऑस्ट्रेलिया से इन्वेस्टमेंट आने वाली है, इसराइल से इन्वेस्टमेंट आने वाली है, कई जगहों पर काम शुरू हो चुका है। इंडिया ने 14 बिलियन डॉलर का बजट जो है वो जम्मू कश्मीर के लिए दिया है। सोचिए 14 बिलियन डॉलर, और पाकिस्तान एक बिलियन डॉलर के लिए आईएमएफ के आगे नाक रगड़ रहा है और आईएमएफ की 1000 शर्तें मान रहा है। तो ये फर्क है इंडिया और पाकिस्तान में। तो जम्मू कश्मीर का मुकाबला भी अब पाकिस्तान से हम नहीं कर सकते, क्योंकि पाकिस्तान का स्टैंडर्ड जो है वो जम्मू कश्मीर से भी नीचे जा चुका है, कर ही नहीं सकते मुकाबला। बाकी वहां का जो आ, क्या कहें, जो फलों की जो आ, सेक्टर है, फलों का जो सेक्टर है उसको ग्रो किया जा रहा है, जो ड्राई फ्रूट्स का सेक्टर है उसको ग्रो किया जा रहा है, जो आ, वो क्या कहते हैं केसर, केसर को बहुत ज़्यादा डेवलप करने की कोशिश की जा रही है, दुनिया भर में पहुंचाया जा रहा है, लोगों को रोजगार मिल रहा है, वहां के जो बच्चे हैं वो अलग अलग फील्ड्स में जाकर स्पोर्ट्स में गजब का काम कर रहे हैं, बच्चे आगे आ रहे हैं, मेडल जीत रहे हैं इंडिया के लिए, तिरंगा लहरा रहे हैं, खुश हैं। तो कुल जमा जो है अब कश्मीर के लोगों को लग गया है। अच्छा आप सोचिए, पिछले चार साल से वहां पर पत्थरबाजी की एक भी घटना नहीं हुई, आप समझ रहे हैं इस बात को? तो कश्मीर का युवा अब ये जान चुका है कि भाई ये जो अब तक दिखाया जाता रहा है, हमें बताया जाता रहा है, ये सब एक धोखा है, असल बात तो ये है। और अब उन्हें चीजें दिखने लगी हैं, तो इसलिए जाहिर सी बात है कि अब आपको हर तरफ से ऐसी आवाज आ रही है। दसियों व्लॉगर्स हैं जो कश्मीर के रहने वाले हैं, कश्मीर की व्लॉगिंग कर रहे हैं और वो बड़ा जबरदस्त काम कर रहे हैं। तो आप लोग जाइए, देखिए, उनको फॉलो करिए, तब आपको समझ में आएगा कि असल ग्राउंड पर रियलिटी क्या है। आप लोगों को जो तस्वीर दिखाई जाती है वो तस्वीर पचहत्तर साल पुरानी तस्वीर है कि जुल्म है, ऐसा है, कैद खाना है, नमाज नहीं पढ़ने दी जाती, तो ये नहीं करने दिया जाता, वो नहीं करने दिया जाता, जबकि हकीकत में ऐसा कुछ नहीं। और जी ट्वेंटी की मीटिंग के जरिए भारत ये पूरी दुनिया को दिखाना चाहता है कि जो तस्वीर पाकिस्तान के द्वारा पेश की गई है 75 इयर्स में, उस तस्वीर को हम चैलेंज करते हैं। दुनिया की 20 सबसे बड़ी इकॉनमीज, आप आइए ग्राउंड पर देखिए कि क्या वो तस्वीर सच्ची है।
हम कोई हवा हवाई बात नहीं करेंगे, आप आइए ग्राउंड पर। और जो Arab के इन्फ्लुएंसर हैं उन्होंने आकर जो चीज देखी है उन्होंने वो शेयर किया है, और वो ग्राउंड पर आकर, कश्मीर में आकर शेयर किया है। वो किसी तीसरी जगह पर बैठ के फर्जी फोटो लेकर नहीं बता रहे हैं। तो मैंने बोला ना, कश्मीर का फेज टू वाला मामला अब खत्म हो रहा है, अब अगला कदम इंडिया का फेज थ्री वाला है, वो बहुत जल्दी शुरू होने वाला है और आपको उसके नताइज दिखने शुरू हो जाएंगे बहुत जल्दी। तो जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।